हेलो व्यूअर्स, स्वागत है आपका let's learn English के Day 52 के वीडियो में। आज के वीडियो में हम जानेंगे कि यदि हम डॉक्टर के जो है क्लिनिक में जाएं और अपनी खैरियत पूछें या डॉक्टर को अपनी प्रॉब्लम कैसे बताएं, ये सब हम english में बोलना सीखेंगे। तो देखेंगे कि आप सबसे पहले जो है आपका वाक्य लिखा है वो है doctor I have a severe headache, यानी डॉक्टर मेरे सर में बहुत तेज़ दर्द है। अगला वाक्य है I have a bad cold, यानी कि मुझे ज़बरदस्त सर्दी जुकाम है। I feel giddy, यानी कि मुझे चक्कर सा आ रहा है। I have dull feeling, यानी कि मुझे, मैं सुस्त महसूस कर रहा हूँ। I am feeling feverish, यानी मुझे बुखार सा लग रहा है। I have a burning sensation in my eyes, यानी कि मेरी आंखों में जलन हो रही है। उसके बाद अगला है I have mouth sores, यानी कि मेरे मुंह में छाले हैं। उसके बाद I don't have a good appetite, यानी कि मुझे भूख नहीं लग रही है। आ, उसके बाद है I have a very bad earache, यानी कि आ, मेरे कान आ, में बहुत सख्त दर्द हो रहा है। My throat is bit dry, यानी कि मेरा गला थोड़ा सूख रहा है। उसके बाद doctor my weight has picked up again, मेरा वज़न जो है फिर से बढ़ने लगा है। उसके बाद है should I take the tablets before, before food और आफ्टर फूड, क्या मुझे टेबलेट्स खाने से पहले या बाद में लेनी है। How long should I take this medicine, यानी कि मैं कितने समय तक इन दवाइयों को लूँ। अगला है doctor what is the problem with me, मेरे साथ क्या दिक्कत है या मेरे को क्या बीमारी है। What exactly is the disease, यानी ये बीमारी एक्चुअली है क्या, असल में ये बीमारी है क्या। Is it serious, क्या ये सीरियस बीमारी है, क्या ये गंभीर बीमारी है। What should be my diet, मेरी डाइट कैसी होनी चाहिए। How long should I take rest, मुझे कितना रेस्ट लेना चाहिए। Should I take only porridge और रोटी वाली पॉरिज यानी दलिया लूँ या रोटी भी लूँ। Can I travel, क्या मैं ट्रैवल कर सकता हूँ। When will I get the medical report, मुझे मेडिकल रिपोर्ट कब तक मिलेगी। When can I collect the x-ray, मैं एक्सरे कब तक कलेक्ट कर सकता हूँ। Can I go to work from next week, क्या मैं अगले हफ्ते से काम पर जा सकता हूँ। How much should I pay for the medicines, मैं इन दवाइयों के लिए कितने पैसे पे करूँ। तो आपने देखा कितनी आसानी से हम जो है डॉक्टर से होने वाली कन्वर्सेशन को कंडक्ट कर सकते हैं और बहुत ही आसानी से अपनी बातें उन्हें समझा सकते हैं। अंत में मैं आपसे वही रिक्वेस्ट करूंगी कि please like, share and subscribe करें। Thank you.